भारत का एक राज है जो अपनी प्रकृतिक और सुन्दता विवित संस्क्तियों के लिए प्रसिद है इमाले प्रवत सिंखला में इस्तीत जमू कस्मीर देश की सबसे लुभाने प्रिदिस्यों का घर है जिनमें बर्फ से ठकी चोटियां, अलपलाइन, पास की मेदान और अच्चे जनक खाटियां सामिल है जमू कस्मीर की खुबसूरती, जमू कस्मीर की सुन्दता वर्ट की हर महीने लाको प्रिदिकों का प्रिदिक का अनुभाव कर सकते हैं अगर आप जम कस्मिर जाना चाहते हैं तो कस्मीर में घूमने की सबसे खुबसुरूत जगह और पर इटनुक अस्तलों की परमूब जगह के बारे में बात करने वाले हैं यह बहुत ही बेहतरिन जगह हैं घूमने के लाइक हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल में नहीं आये हो तो सस्क्राइब कर ले बेल आइकन घंटी को प्रेस कर ले ताकि आपको वीडियो का नट्पिकस्न मिलता रहेगा तो बिना लेट के वे वीडियो को करते हैं यहां की संदर इद्रिस के नजारों में लिंक कर देंगे टॉप सिक्स की बात करें तो टॉप सिक्स पर आता पालगमा जमू जाने वाले प्रेटिकों के बीच सबसे लग पिरी प्रेटिकस्तल है जो 2740 मिटर की उचाई परिस्तित यह अस्थान खुपसूरत जील पेड़ पोदेख फूल और घास के मेदान से घिरे हुए हैं यहां की हर्याली और परिकृतिक सुदत्ता के बीच परेटिकों का समय बिताना काफी पसंद आता है यहां पर परेटिकों को जील में रैप्टिंग और ग्लॉपिंग का अनद ले सकते हैं यहां पर मामला मंदिर बेताल घाटी है जो यहां के परमोग का कर सक है यहां के आसपास के बजार में कई परेटिक कश्मीरी वेस्ट में बेची जाती है जिससे यहां आने वाले परेटिकों सौपिंग भी कर सकते हैं यह अस्तान स्वर्ग से कम नहीं अधी परकृतिक सुन्दता आनद लेना चाहते हैं तो चमो की आत्रा के दोरान पालगामा को जरूर विजिट करें टॉप फाइप की बात करें तो टॉप फाइप पर आता है गुलमर्ग जिसे फूलों की खांस का मैदान के रूप में जाना जाता है जो कस्मीर की की उसरती और कस्मीर की सुन्दता का बहुत बड़ा हिसा है गुलमर्ग बर्व से ढखे पहाडों के प्रिष्टिक भूमी के खिलाप अपने जिवन पुलों के साथ कस्मीर में एक आकर सई जनक करतन है या अपनी प्रकृतिक सुन्दता और विविन प्रकार की गतिविदियों के कारण कस्मीर में घूमने के लिए सबसे अच्छी जग प्रिवेश अलावा गुलमर्ग का एडवेंचर्स के स्वर्ग के रूप में जाना जाता है जो कोई प्रकार की स्किन विकल्प और लुगान दृष्टिक से पेस करता है टॉप फोर की बात करें तो टॉप फोर पर आता है बेताब घाटी जमु कस्मीर में इस्तित एक सुन प्रिवेश और लंबी पेदल आतरा के लिए परसीद है बेताब जैसी घाटी में कई प्रकार्तिक जरना है जिसमें परसीद चारदवार मुवासंत सामिल है इसलिए टूरिस्ट इहां पिकनिक जैसी पहरी करके विदिया के लिए चाहना पसंद करती है टॉप त्री की बात के जाएश तो टॉप 3 पर आटा डल जिल जमुर कस्मीर के स्रीनगर सहर में इस्तिति एक लोग पी रिप्रेंटनस तलह है जो घसमुर में भाटी इस्तित है सबसे सुपसूरत और सबसे सुन्दर कस्मीर में धूम्ने की जगह में डल जिल इसलिए है कि इस धिल का हाई पूर्ट्स मुगल गाटन और सिकारा वोट राइट के लिए जूरिस्ट को हमेशा करसित करती है जमूर कस्मीर परसित जगर डल जिल हमाले परवत सरिंखला से गिरी हुई है और फोटोग्राफिक अदर्शने इस धलो की आत्रा के लिए एक लोग की रिया स्थान है टॉप टू की बात की जाए तो टॉप टू पर ले लदाग अपने विहंड पहारी इलाके उचाई वाले रेकिस्तान और साफ नीले अस्मान के साथ चम गस्मिर में सबसे सिद गुमने की जगह में यह छेतर कहीं बोध मर्टों का घर है जिन में गोपा के नाम से जाना जाता है जो लोग प्रिपरेट गया कर सकते ले लदाग का मुख्य सहर ले है जो इस छेतर का पर्थरनी केंदर है ले 3500 मेटर की उचाई परिस्तित है यह और विसाल परवस चोटियों से गिरा हुआ है ले लदाग ट्रैकर्स और साहिसिक चाहने वालों के लिए एक लुक्त्री डेस्टिनेशन हो सकता है क्योंकि यह मांटन, वाइकिंग, ट्रैक्टिंग और प्रेलाइटिंग जैसी गतिविद्निया के लिए विस्तुस्त से रिंकला पलान करती है टॉप नमर वन की बात करें तो टॉप नमर वन परता डंग जलपरपात यह जमू कस्मित की बैरमूला गुलमर्ग की तरमर्ग तहसील में स्थित दरंग जलपरपात परिटुगों के लिए अच्चे जनगस्तान है राजसी पहाडों से घिरा ज़रना नीचे गेता है ठंड के कारण सर्दियों में पूरी तरह से जम जाता है जर्मियों के महीनों के दोरान द्रूंग जलपरपात जीलो और जर्नो आसपास की हरी आली के द्रिश का अनंद लेने के साथ सद गुपाओं की खोर्ज के लिए सांती पुर्ण वतावरन परदान करने वाला कस्मीर भूमने की सपरसीद जगह है इस जगह की आस्चे जनक बात ही है कि सर्दियों में इस छेत्रो और भी आस्चे जनक हो जाता है क्योंकि धर्ने और जील और धराएं जम जाती है जिसे एक जादूए वर्फीडे परवेश दिर्शी का नेमान होता है अधि आप काफी बहादूर है तो आप एक अनुखा और उत्राइक अनुभव के लिए बर्फ के ठंडे पानी में डूपकी भी लगा सकते हैं